हलो फ्रेंड मेरा नाम है म्रिनल गोश और मेरा यूट्यूब चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसन तरीका से अपना लोकेशन किसी को भी सेंट कर सकते तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना परेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपका नोटिफिकेशन में आ जाए तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते सबसे पहले हमको अपना फोन का लोकेशन अन करना परेगा सबका फोन में गूगल मैप रहता है अगर अपका फोन में नहीं रहेगा तो आपको इंस्टाल करना परेगा प्ले स्टोर से तो हम क्या करेंगे अभी गूगल मैप अप में चला जाएंगे गूगल मैप अपन हो जाएगा तो हम गूगल मैप अपन कर लेंगे Google Map open करने के बाद उपर में right side में हमको एक option मिल जाएगा तो देखी इधर मेरा जो photo दिख रहा है ओई option पर जाना परेगा उधर click कर देंगे तो बहुत सरे option हमको मिल जाएगा तो आपको photo रहेगा तो photo दिखेगा नहीं तो आपको Gmail का जो नाम रहेगा नाम का first letter इधर दिखेगा तो हमको क्या करना परेगा ओई option पर जाना परेगा ओई option पर क्लिक कर देंगे तो बहुत सरे option इधर open हो जाएगा तो देखी इधर हमको middle में एक option मिल रहा है location sharing ओई location sharing option पर जाना परेगा share location option पे click कर देंगे तो location sharing का next page इधर आ जाएगा तो हम क्या करेंगे share location option पे click कर देंगे तो देखिए इधर सबसे पहले हमको दिख रहा है हम कितना time के लिए location sharing कर रहा है इधर one hour set रहता है इसको हम plus minus कर सकते और नीचे हमको और एक option मिल जाएगा until you turn this off तो यह option भी हम choose कर सकते और सबसे नीचे हमको मिल जाता है हम कहा से location sharing करेंगे तो इधर बहुत सरे option हमको मिल जाता है whatsapp, messenger, messaging, chat बहुत कुछ हमको इधर मिल जाता है तो कोई भी एक option से हम location sharing कर सकते तो हम whatsapp से करके दिखाएंगे इसलिए हम whatsapp option पे click कर देंगे अब ओट्षन मिल जाएगा बोगी share option पे click करना पारेगा पारेगा ऍज्य को हम location को share कर पाएंगे अब उप्षन पे click कर देंगे तो दिखी इधर whatsapp ओपन हो गया तो इधर whatsapp से हमको select करना पारेगा कीस को हम हम send करना चाखते उसको हम select करेंगे उसको select करने के बाद हम नीचे देखिए arrow option दिख रहा है नीचे जो arrow option दिख रहा है वोई option पर click कर देंगे तो हम send कर पाएंगे तो अभी हम क्या करेंगे यह arrow option पर click कर देंगे तो देखिए इधर link आ गया अभी नीचे हमको send का option मिल जाएगा right side में send option पर click कर देंगे तो यह location सेंड हो जाएगा तो देखिए अभी लोकेशन सेंड हो गया अभी जिसको हम लोकेशन सेंड किया है वो ये लिंक पे क्लिक करके अपना रियल टाइम लोकेशन देख पाएगा तो ऐसे ही हम बहुत ही आसन तरीका से अपना location किसी को भी send कर सकते हम whatsapp से कर सकते, messaging से कर सकते messenger से कर सकते, email से कर सकते कोई भी option से हम अपना current location हम किसी को भी send कर सकते I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो like ज़रूर करना और बहुत सारे share करना और मेरे को comment करके बताना की कैसा लगा और मेरे चैनल में नए हो तो subscribe भी ज़रूर करना अज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नए वीडियो के साथ जय हिंद